हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel math study में। इस वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर 1 को सॉल्व करेंगे class 8 exercise 1.1 rational numbers. तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी वक्त गवाए। Using appropriate properties find -2/3 multiply 3/5 plus 5/2 minus 3/5 into 1/6। तो देखिए हमें इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन ऐसे भी सॉल्व हो सकता है सिंपल, जो हमें प्रॉपर्टीज़ के हिसाब से ना भी करें तो कर सकते हैं, पर इसमें हमें बोला है प्रॉपर्टीज़ करो। तो देखिए ये क्वेश्चन प्रॉपर्टीज़ के बिना सॉल्व तो हो ही सकता है, पर प्रॉपर्टीज़ के साथ इसमें हमको सॉल्व करते हुए बताना भी है कि प्रॉपर्टीज़ कौन सी लगी है। तो चलिए शुरू करते हैं। -2/3 को हम लिख देंगे ऐसे ही, मल्टीप्लाई 3/5। अब देखिए -3/5 और मल्टीप्लाई 1/6 इस साइड है, तो हम इनको आगे ले आएंगे। ऐसा लिख सकते हैं हम -3/5 और मल्टीप्लाई 1/6 और प्लस 5/2। अब देखिए हम इसको आगे क्यों ला सकते हैं, क्योंकि ये कौन सी प्रॉपर्टी कहलाती है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। क्योंकि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी में क्या तो होता है कि हम a plus B को b plus a लिख सकते हैं, बस साइन चेंज होता है। देखिए हमने एक ऐसा भी होता है कि a minus B को b minus a नहीं लिख सकते, क्योंकि b का यहाँ पे माइनस था, यहाँ पे प्लस हो गया, पर मैंने तो यहाँ पे इसको ऐसा लिखा है। अगर मैं एग्जाम्पल दूँ -b plus a इस तरह से लिखा है, तो ये कौन सी प्रॉपर्टी फॉलो कर रही है, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। अब देखिए 3/5 इसके पास भी है, 3/5 इसके पास भी है, तो इन दोनों में से हम 3/5 को क्या कर सकते हैं, कॉमा ले सकते हैं। अंदर क्या बच जाएगा हमारा, अब 3/5 के साथ हम क्या कर सकते हैं, माइनस को भी कॉमन ले सकते हैं ऐसे में। अब देखिए अंदर क्या बच गया, 2/3 और प्लस 1/6, क्योंकि माइनस हमने बाहर ले ली तो अंदर क्या बच जाएगा, प्लस बच जाएगा, और प्लस 5/2 इधर बचा हुआ है। अब देखिए ये -3/5 तो बाहर ही रहेगा और अंदर का हम क्या करेंगे, इसका फ्रैक्शन होगा, एडिशन करना है इन फ्रैक्शंस का। तो 6 और 3 का एलसीएम क्या आता है, 6 आता है। 3 के टेबल में 6 कब आता है, 3 2 जा 6, तो 2 2 जा 4, और प्लस 6 1 जा 6 होता है तो 1 1 जा 1, ये ऐसा हो जाएगा प्लस 5/2। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, -3/5 4 प्लस 1 5/6 प्लस 5/2, ये ऐसा हो गया। अब 5 में से 5 को हम कैंसिल कर सकते हैं क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है, अगर ब्रैकेट के बीच में नंबर के बीच में कोई साइन ना हो तो उसको मल्टीप्लाई ही माना जाता है। और 3 को हम 2 से डिवाइड कर सकते हैं, 3 को 6 को हम 3 से डिवाइड कर सकते हैं। तो हमें क्या मिला ऊपर 5 1 जा 5, तो ये -1 नीचे 2 बचा है और यहाँ पे क्या रह गया +5/2। अब इसका भी फ्रैक्शन होगा तो क्या होगा, नीचे 2 आ जाएगा और -1 + 5 और माइनस प्लस क्या होता है, -5 में से 1 गया 4/2 और इसको काट के हमें क्या मिल गया 2, हमारा आंसर आ गया। अब देखिए यहाँ पे हमने ऊपर तो हमने कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी बता दी थी, हमने कॉमा लिया। कॉमा क्यों लिया हमने, कॉमा इसलिए लिया क्योंकि ये कौन सी प्रॉपर्टी होती है, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूटिव में क्या होता है, A plus B sorry A B plus C होता है A multiply B plus A multiply C। तो वैसे ही हमने यहाँ पे ये इस वाले को ऐसा बना दिया। अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो ए मल्टीप्लाई बी और B multiply sorry A multiply C ऐसा था, तो हमने उसको ऐसा बना दिया कि ए बी प्लस सी। तो ये कौन सी प्रॉपर्टी थी, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी थी, और उसके बाद इसको हमने सॉल्व कर दिया। तो चलिए अब इसका सेकंड पार्ट को देखते हैं। सेकंड पार्ट में क्या है, 2/5 multiply -3/7 minus 1/6 multiply 3/2 plus 1/14 multiply 2/5। अब देखिए ये एक टर्म है, ये एक टर्म है और ये एक टर्म है, ये तीन टर्म्स दे रखे हैं हमें। तो देखिए यहाँ पे हमें सबसे पहले देखना है कि किसी भी टर्म में कोई नंबर सेम आ रखे हैं। जैसे देखिए यहाँ पे 2/5 है और इस टर्म में भी 2/5 है, तो हमने इन दोनों को क्या लिख सकते हैं, फिर से एक साथ लिख सकते हैं। ये -3/7 रहेगा और इसको हम आगे ले आएंगे, क्या हो जाएगा +1/14 मल्टीप्लाई 2/5 और ये वाला टर्म को हम पीछे लिख देंगे। अभी देखिए आगे पीछे हम किस वाले प्रॉपर्टी में कर सकते हैं, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, हमें क्योंकि प्रॉपर्टी भी बतानी है क्वेश्चन के अनुसार जो हमें कहा गया है। अब देखिए 2/5 इसके पास भी है, 2/5 इसके पास भी है, तो इन दोनों में हम 2/5 को क्या कर लेंगे, कॉमन ले लेंगे और अंदर क्या बचेगा -3/7 और +1/14, और इधर क्या रह गया ये -1/6 मल्टीप्लाई 3/2। अब 2/5 इनका एलसीएम लेंगे 14 आएगा और 7 के टेबल 14 का वाला 7 2 जा 14, तो 3 के टेबल 3 2 जा 6 प्लस 1। और देखिए यहाँ पे भी हम इसको सॉल्व कर देंगे, 3 2 जा 6 तो -2 2 जा 4, तो -1/4 ऐसा हो जाएगा। अब 2/5 माइनस प्लस माइनस, तो 6 में से 1 गया 5 बचेगा, बड़ा नंबर कौन है 6, तो माइनस का 5/14 और -1/4। अब देखिए 2 7 जा 14, 5 1 जा 5, तो क्या बच गया हमारे पास -1/7 और -1/4।
अब इसका हम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे। एलसीएम कितना आएगा 28। 7 के टेबल में 28 कब आता है, 7 4 जा, तो 7 माइनस 4 हो जाएगा। अब 4 के टेबल में कब आता है, 4 7 जा, तो -7, माइनस माइनस प्लस होता है, ये दोनों प्लस होंगे, 11 अपॉन 28। बड़ा नंबर कौन है, 7, 7 क्या है माइनस, तो ये क्या हो जाएगा -11 अपॉन 28 हमारा आंसर आ जाएगा। तो ये होप आपको ये क्वेश्चन समझ आए होंगे, जिसके में हमने क्लास 8 का क्वेश्चन नंबर 1 का फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट सॉल्व किया एक्सरसाइज 1.1 का। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ आया तो आप चैनल को लाइक कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching the video.